Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की collective reading है और आज हमारा टॉपिक है whataretheythinkingrightnow। इस वक्त आपके पार्टनर क्या सोच रहे हैं ये हम जानेंगे। सो, ये बिल्कुल timeless रीडिंग है, जब भी आपकी नज़र से गुजरेगी आपका उस वक्त का मैसेज होगा। और चाहे आपकी जो भी सिचुएशन है आपके पार्टनर के साथ, सबके लिए ये रीडिंग ओपन है। सो, शुरुआत में मैं हमेशा आपसे कहती हूँ कि कार्ड्स पॉसिबिलिटीज़ बताते हैं, आपकी फाइनल Destination सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है। सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है कि फाइनली आपकी लाइफ में क्या होना है। इसलिए आप लोगों ने अपने दिल और दिमाग को ओपन रखकर इस रीडिंग को देखना है। इसके अलावा मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, thank you so much आप सब लोगों के प्यार और सपोर्ट के लिए। I truly deeply appreciate each one of you and I love you all. So अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर, आपने भी इसको सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है। पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा और share भी कर दीजिएगा। सो, अब हम स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग और सबसे पहले हम आपके पर्सन की ओवरऑल थॉट्स देखेंगे। सो, चाहे जिस भी टाइम पर आप ये रीडिंग देख रहे हों, ये आपका उस वक्त का मैसेज होगा। उस वक्त हम देखेंगे आपके पर्सन क्या सोच रहे हैं आपके बारे में और इस कनेक्शन के बारे में। सो सिक्स कार्ड्स होंगे आपके पर्सन की ओवरऑल थॉट्स के लिए। सो, हमारे पास है इन एंड आउट, फिर है सर्विस। तो हो सकता है लिटरली कोई आर्मी में या पुलिस में हो सकता है, कोई डॉक्टर भी हो सकते हैं, कोई नर्स। फिर है हमारे पास क्लाउडी। तो ये इंसान कंफ्यूज्ड है इस वक्त और ये इन एंड आउट कनेक्शन है। मे बी कभी आ, होते हैं अवेलेबल, कभी नहीं होते हैं। फिर है ब्लेसिंग्स, बट कुछ ना कुछ ब्लेसिंग ज़रूर है इस कनेक्शन में आपके लिए। मे बी आपको फील होता है कि ये कनेक्शन आपके लिए ब्लेसिंग है और आपके पर्सन भी ये सोचते हैं कि ये बड़ा ब्लेस्ड कनेक्शन है, वो ब्लेस्ड है कि आपसे आ, उनकी मुलाकात हुई, आपको जानने का मौका मिला। इनोसेंस एंड इनडिसाइसिव। सो आपके पर्सन इस वक्त कंफ्यूज्ड हैं, आ, कोई डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं वो किसी बारे में। And with innocence they really feel कि आप एक बहुत प्योर सोल हैं। वो ये सोचते हैं कि आपका जो दिल है वो बहुत ज़्यादा प्योर है। सो, कुछ कार्ड्स नीचे गिर गए, प्लीज़ बेयर विद मी, इनको मैं उठा लूँ। सो, आपके पर्सन ये सोच रहे हैं कि आप एक बहुत प्योर इंसान हैं, बहुत लॉयल इंसान हैं, बट ये इंसान कंफ्यूज है किसी डिसीजन के हवाले से। देखते हैं कि आपके पर्सन क्या सोच रहे हैं।
उनकी थॉट्स क्या हैं, उनकी current thoughts, what are they thinking right now, ये इंसान इस वक्त क्या सोच रहे हैं। सो मे बी ये इंसान ये भी सोच रहे हैं कि आ, कभी वो आपको टाइम देते हैं, कभी नहीं दे पाए हैं, कुछ ना कुछ वो आपके लिए करना चाहते हैं। मे बी वो ये सोचते हैं कि उन्हें बैलेंस किसी ना किसी तरह लाना चाहिए क्योंकि ये सिचुएशन अनफेयर है आपके लिए। हमारे पास है एट ऑफ पेंटिकल्स। हो सकता है किसी को आ, कपड़े सीने का शौक़ है, कोई डिज़ाइनर भी हो सकता है। फिर है हमारे पास एस ऑफ वॉन्ड्स, पता नहीं ये बहुत स्पेसिफिक मैसेज था। कैट्स का <laughs> शौक़ हो सकता है किसी को। द चैरियट, हो सकता है कोई प्रेग्नेंट है। बहुत स्पेसिफिक मैसेजेस हैं ये सारे जो मैं आपको दे रही हूँ, सबके लिए नहीं होंगे। फिर है seven of swords. Bottom of the deck पर हमारे पास है four of swords. Okay, so देखें ये थॉट्स का कार्ड है और यहाँ पर ये जो इमेज है, हो सकता है कि आपके पर्सन ने अपनी फैमिली में किसी को खोया है मे बी, और उनके लिए बड़ा चैलेंजिंग टाइम है। मे बी आपको नहीं बताया हुआ है उन्होंने, मे बी आप लोगों की आजकल बातचीत नहीं चल रही है, ये इंसान अचानक से गायब हो गए, मे बी अचानक से डेथ हो गई किसी की और वो बहुत ज़्यादा परेशान हैं, सैड हैं। ऑब्वियसली ये भी हो सकता है कि वो किसी को लुक आफ्टर करे थे, उनके ख़ानदान में कोई था या उनकी फैमिली में आ, कोई था जिसे वो लुक आफ्टर कर रहे थे, कोई बीमार था और फिर उनकी डेथ हो गई और आपके पर्सन के लिए ऑब्वियसली ये बड़ी बड़ा चैलेंजिंग टाइम है। आ, ये बहुत स्पेसिफिक मैसेजेस थे। यहाँ पर Libra, Gemini, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius, Pisces, Cancer, Scorpio, Taurus, Virgo, Capricorn, सारे ही स्टार साइंस हैं। आपने एनर्जी पे फोकस करना है, अगर एनर्जी आपसे मैच करती है तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है, स्टार साइंस को लेकर आपने परेशान नहीं होना। सो ये इंसान क्या सोच रहे हैं? I feel कि कुछ चीज़ें हैं जो ये इंसान आपसे शेयर करना चाहते हैं लेकिन अभी वो रेडी नहीं है आपसे शेयर करने के लिए। ये इंसान आपको परस्यू करना चाहते हैं विद द चैरियट, आपसे बात करना चाहते हैं। I really feel कि उनके दिलो दिमाग की जंग है ये विद द चैरियट, क्योंकि यहाँ पर इनडिसाइसिव आया, क्लाउडी आया, सो ये इंसान शायद यही डिसीजन लेने में उनको टाइम लग रहा है। वो यही सोच रहे हैं कि वो आपसे बात करें ना करें, उनको क्या करना चाहिए। सो, आपके पर्सन अपना माइंड मेकअप नहीं कर पा रहे। मे बी उनका लॉजिकल माइंड उन्हें कुछ और कह रहा है, उनका दिल आपसे बात करने को कर रहा है, उनका दिल उन्हें आपकी तरफ गाइड कर रहा है, लेकिन वो अपने लॉजिक जो है उससे ऑपरेट कर रहे हैं। So with the Ace of Wands again ये इंसान पैशनेट है आपके लिए, आपसे बात करना चाहते हैं, आपसे कनेक्ट करना चाहते हैं। Um, बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट होती है उन्हें आपके बारे में जब वो सोचते हैं। सो, ये इंसान कुछ है जो अभी आपको नहीं पता है, कुछ सीक्रेट है जो वो आपसे शेयर करना चाहते हैं। ये इंसान सोच रहे हैं with the Seven of Swords. Maybe कुछ लोगों के लिए ये अनकन्फेस्ड लव हो सकता है कि ये इंसान अपना पैशन, अपना प्यार सब आपसे छुपाते हैं, आपसे हिडन है, आपको नहीं बताया हुआ उन्होंने, और वो बहुत सोचते हैं आपके बारे में और अभी तक उन्होंने डिसाइड नहीं किया है कि उन्होंने आपसे कब एक्सप्रेस करना है अपना लव। सो आज की रीडिंग हो सकता है कि अनकन्फेस्ड लव के लिए हो, बट अगर नहीं भी है, अगर आप लोगों का रिलेशनशिप ऑलरेडी बना हुआ है, I do feel कि आपके पर्सन ने कुछ चीज़ें आपको नहीं बताई हैं जो वो आपको बताना चाहते हैं, लेकिन अभी वो सोच रहे हैं इस बारे में कि वो बातें वो आप तक कैसे कन्वे करें, आपको कैसे बताएं। कुछ चीज़ें, कुछ सीक्रेट्स हैं जो उन्होंने आपको नहीं बताया और वो उनके बारे में सोच रहे हैं। सो आई ऑल्सो फील कि आपके पर्सन के दिल में एक बहुत स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग डिज़ायर है आपके साथ चलने की, बहुत स्ट्रॉन्ग डिज़ायर है कि वो आपके साथ चलें, सीरियस होकर इस रिलेशनशिप पर, इस पार्टनरशिप पर काम करें, लेकिन फिर वही बात है कि वो सेम पेज पर नहीं ला पा रहे हैं अपने दिल और दिमाग को। उनका दिमाग कुछ और कह रहा है, दिल उनका कुछ और कह रहा है, और ये जो जंग उनके दिल और दिमाग में चल रही है आपको इसका नहीं पता है, ये आपसे हिडन है। बहुत सोच रहे हैं ये इंसान, बहुत कन्फ्यूजन में है, डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं कि क्या करना है क्या नहीं करना है। सेवन ऑफ सोर्ड्स को क्लैरिफाई करते हैं। हमारे पास है ten of swords. So maybe आपके पर्सन के जहन में ये थॉट्स आती हैं समटाइम्स कि अगर आप दोनों का ब्रेकअप हो जाए हमेशा के लिए, अगर आप हमेशा के लिए एक दूसरे से दूर हो जाएं तो क्या होगा, क्योंकि आपके पर्सन का लॉजिकल माइंड शायद उनसे ये कह रहा है कि आप लोगों का अगर ब्रेकअप हो जाएगा तो आप दोनों के लिए बेहतर होगा। सो, मुझे जो नज़र आ रहा है इन कार्ड्स में, मैं वही आपके साथ शेयर करूँगी। बहुत से लोग ये कहते हैं कि आप बहुत पॉजिटिव रीडिंग करती हैं, तो जो भी कार्ड्स में आता है मैं हमेशा वही आपके साथ शेयर करती हूँ। अब इन कार्ड्स में ये आ रहा है कि आपके पर्सन के जहन में ये बात आती है, अभी भी आ रही हैं सेकंड थॉट्स उनके जहन में कि अगर हमारा ब्रेकअप हो जाए हमेशा के लिए तो क्या होगा, अगर हम हमेशा के लिए एक दूसरे से दूर हो जाएं। और अगर अभी आपका ब्रेकअप हुआ हुआ है तो वो ये सोच रहे हैं कि अगर ये परमानेंट ब्रेकअप है तो क्या, कैसा रहेगा हम दोनों के लिए, ये डिसीजन हम दोनों के लिए सही रहेगा या नहीं। और फिर वो ये सोचते हैं शायद हम दोनों के लिए ये डिसीजन सही हो, शायद हम दोनों साथ नहीं चल सकते इस पार्टनरशिप को, इसको चलाने के लिए मे भी बहुत से सेक्रीफाइसेस, बहुत से कॉम्प्रोमाइज़ेस करना पड़ेंगे, शायद इट्स वेरी डिफ़िकल्ट, हमें दूर रहना चाहिए।
और हो भी सकता है कि आपके पर्सन ने इस वक्त ये सोच लिया हो कि आप दोनों को बस एक दूसरे से दूर रहना चाहिए। अब हो सकता है कि उनके जहन में ये चल रहा है इस वक्त, ये भी पॉसिबिलिटी है। बट फिर वही बात आ गई कि उनका दिल बार बार आपकी तरफ आता है, एक स्ट्रॉन्ग डिज़ायर है आपके साथ चलने की, जैसा मैंने कहा। सो मेनली आपके पर्सन के दिल और दिमाग में बहुत ज़्यादा एक एक फ़ाइट चल रही है कि वो डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं कि उन्होंने इस ब्रेकअप को परमानेंटली रखना है या ये टेम्परेरी ब्रेकअप है। आपके पर्सन बिल्कुल भी डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं और वो सोच रहे हैं बार बार कि ये जो ब्रेकअप हुआ है या ये जो सेपरेशन है, क्या करें वो इसका, क्योंकि ये इंसान इस सेपरेशन से डील भी नहीं कर पा रहे क्योंकि वो बहुत ज़्यादा आपके बारे में सोच रहे हैं। सो थॉट्स कॉन्स्टेंटली उनके जहन में हैं और इसलिए ये ये सिचुएशन उनके लिए एक प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन है। लेट्स सी वो और क्या सोच रहे हैं। सो, इस वक्त ऑब्वियसली मुझे लग रहा है ये इंसान आपके बारे में सोच रहे हैं जब आप ये रीडिंग देख रहे हैं। लेट्स सी ये इंसान क्या सोच रहे हैं आपके बारे में। सो, हमारे पास है healer of the ages number 51। आप में से कोई लिटरली हीलर हो सकता है या आप हील करना चाह रहे हैं, आप एफर्ट्स कर रहे हैं इस कनेक्शन को हील करने की, बट आपके पर्सन रिस्पॉन्ड नहीं कर रहे हैं। And then the sun number one. लेकिन ये इस बात में कोई शक नहीं है कि ये इंसान ऑब्वियसली वही जो मैंने आपसे पहले बोला कि एक स्ट्रॉन्ग डिज़ायर है आपके साथ चलने की, और वो इसलिए है बिकॉज दे रियली फील कि आप बहुत ज़्यादा हैप्पीनेस उनकी ज़िंदगी में लेकर आते हैं। जो वक्त उन्होंने आपके साथ बिताया वो बहुत अच्छा वक्त था उनकी लाइफ का, बहुत खुशी महसूस हुई उन्हें। जब वो आप आपके बारे में सोचते हैं तो चेहरे पर उनके स्माइल आती है, <clears throat> एक्साइटमेंट फील करते हैं। लेकिन फिर वही उनका लॉजिकल माइंड उनको और रीजंस देता है आपसे दूर रहने के। सो, वही उनके दिल और दिमाग की जंग फिर से हाईलाइट हो रही है। ये इंसान, इनकी डिज़ायर है आपके साथ इस कनेक्शन को हील करने की, क्लियरली जिस तरह इस पे भी लिखा है, वो इस कनेक्शन को हील करना चाहते हैं, आपके साथ एक हैप्पी कनेक्शन बनाना चाहते हैं दोबारा से, बट वो अभी डिसाइडिंग फेज़ में है कि ऐसा कब हो सकता है, कैसे हो सकता है। मे बी वो कुछ प्लान कर रहे हैं। लेट्स सी क्या सोच रहे हैं आपके पर्सन, <clears throat> क्या सोच रहे हैं, whataretheythinkingrightnow.
सो हमारे पास है all that glitters number 16 and then yang number 1। फिर वही बात आ गई कि ये इंसान बहुत ज़्यादा उनके लिए आप कह लें कि टेम्पटिंग है, आप, आप बहुत ज़्यादा इरेजिस्टिबल हैं उनके लिए। With this all that glitters they really want to come forward. बहुत ज़्यादा उनके दिल में डिज़ायर है आपकी तरफ आने की। ये आपके डिवाइन मैस्कुलिन भी हो सकते हैं, अगर तो आपको लगता है कि ये आपके ट्विन फ्लेम हैं, अम, <clears throat> सोलमेट भी हो सकते हैं, बट रिगार्डलेस ऑफ लेबल्स एक बड़ा स्ट्रॉन्ग पुल ये इंसान आपकी तरफ फील करते हैं, सोच रहे हैं आपके बारे में बहुत ज़्यादा, कोई एक्शन लेने का सोच रहे हैं विद दिस यैंग एनर्जी, क्योंकि ये मैस्कुलिन एनर्जी है। सो ये इंसान कोई एक्शन लेने का सोच रहे हैं, बट फिर उनका लॉजिकल माइंड शायद उनसे कभी ये कहता है कि मे बी, अ, इसमें उनके लिए कोई फ़ायदा नहीं है, ये सिर्फ वक्ती तौर की खुशी है, लॉन्ग टर्म ठीक नहीं चलेगा ये कनेक्शन, मे बी, अ, फैमिली एक्सेप्ट नहीं करेगी और प्रॉब्लम्स हो जाएंगे, maybe they are not good enough, maybe वो आपको खुश नहीं रख पाएंगे। सो इस तरह की डिफरेंट चीज़ें उनके दिमाग में चलती हैं कि शायद लॉन्ग टर्म के लिए हमारा कनेक्शन ठीक ना हो, इसलिए शायद मुझे दूर रहना चाहिए, मुझे दोबारा इस इंसान की ज़िंदगी में नहीं जाना चाहिए। बट फिर एक स्ट्रॉन्ग डिज़ायर आती है कि नहीं, मुझे बात करनी है इस इंसान से। सो आपके पर्सन इस वक्त एक बड़ी डिफ़िकल्ट सी स्टेट में है। सो अगर वो इन एंड आउट हो रहे हैं आपकी ज़िंदगी से, कभी आपसे बहुत अच्छे से बात कर रहे होते हैं, कभी एकदम से गायब हो जाते हैं, उसका रीज़न यही है कि ये इंसान डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं। सो आप इस साइकिल को, इन एंड आउट साइकिल को कैसे ब्रेक कर सकते हैं कि आप कन्फ्रंट करें, लेकिन लड़कर नहीं, बहुत पोलाइट होकर, बहुत, अम, कूल एंड काम होकर आप कन्फ्रंट कर सकते हैं अपने पार्टनर को ऐसे बिहेवियर पर कि आखिर वो इस तरह इन एंड आउट क्यों कर रहे हैं। उन्हें क्लियरली सोचना चाहिए और क्लियरली एक फ़ैसला करना चाहिए, और फिर आपको भी ख़ुद को मजबूत रखना होगा कि जो भी वो फ़ैसला करेंगे उसको आप मानेंगे। सो इस साइकिल को आप इस तरह से ब्रेक कर सकते हैं अगर आप इस रीडिंग से रेजोनेट कर रहे हैं तो आप उन्हें कन्फ्रंट करें, बिल्कुल काम होकर आराम से उनसे पूछें। लेट्स सी <clears throat> ये इंसान और क्या सोच रहे हैं। हमारे पास है this could be the one and finances and career. Financial issues are a factor in your love life right now. So ये स्पेसिफिक मैसेज है, हो सकता है आपके पर्सन की लाइफ में कुछ फाइनेंशियल इश्यूज चल रहे हैं जिसकी वजह से ये इंसान और ज़्यादा क्वेश्चन करते हैं कि शायद अगर तो वो मेल हैं स्पेशली तो वो ये सोचते हैं कि शायद वो प्रोवाइड नहीं कर सकेंगे, शायद वो आपको अच्छी एक लाइफ ऑफ़र नहीं कर सकेंगे फ्यूचर में, इसलिए वो कंफ्यूज्ड हैं क्योंकि उनको समझ में नहीं आ रहा कि उनका करियर, उनके फाइनेंसेस किस करवट बैठेंगे, राइट। इस वजह से शायद वो आपके साथ um, चल नहीं पा रहे हैं या इन एंड आउट कर रहे हैं। और फिर दूसरी तरफ दे रियली फील कि यू आर द वन, ये ही वो इंसान है जिसके साथ आ, मुझे अपनी पूरी ज़िंदगी बितानी है, मेरी डिज़ायर है, ये इंसान परफेक्ट है मेरे लिए, ये मेरा परफेक्ट मैच है, ऐसा इंसान पहले कभी मेरी ज़िंदगी में नहीं आया। वो ये भी सोचते हैं आपके बारे में। सो वही चीज़ बार बार आ रही है कि ये इंसान डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं कि उन्हें क्या करना है। और डिसाइड इस वजह से नहीं कि आप में कोई कमी है, दे रियली फील कि you are the one, you are perfect उनके लिए, लेकिन वो कन्फ्यूजन उनके अपने हिसाब से उनके लिए आ रही है कि मतलब उनको फील होता है कि वो शायद वर्दी नहीं है, वो इस काबिल नहीं है, वो शायद डिज़र्व नहीं करते हैं, या उनकी तरफ से या उनकी फैमिली की तरफ से कोई प्रॉब्लम आ जाएगी, उनके फाइनेंसेस ख़राब हो जाएंगे, उन्हें अपने ऊपर कॉन्फिडेंस नहीं है, जिस वजह से ये इंसान बहुत कन्फ्यूजन में है और डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं, बिकॉज़ वो कॉन्फिडेंट नहीं है कि वो आ, आपके साथ अच्छी लाइफ एक यू नो बिता पाएंगे या नहीं, आपको एक अच्छी लाइफ दे पाएंगे या नहीं, वो कॉन्फिडेंट नहीं है, इसलिए ये इंसान इन एंड आउट हो रहे हैं। या अगर इस वक्त आप लोगों की सेपरेशन है तो देर वो इसलिए लगा रहे हैं बिकॉज़ वो अभी डिसाइड ही नहीं कर पा रहे हैं कि उन्होंने क्या करना है। लेट्स सी और क्या सोच रहे हैं आपके पार्टनर। हमारे पास है number eight, love who you are, you are delight sorry you are divine, delightful and deserving of the wonderful things life has to offer. So they really love who you are, I feel. और ये इसलिए भी कार्ड आया है कि आपके पर्सन अपने आप से उतनी मोहब्बत नहीं कर रहे, अपने आप को वर्दी और डिज़र्विंग नहीं समझ रहे हैं, इसलिए भी ये कार्ड आया है। आपसे वो बहुत प्यार करते हैं जैसे आप हैं, और वो ये सोचते हैं कि आप दुनिया में हर चीज़ डिज़र्व करते हैं, आप बहुत ज़्यादा डिज़र्व करते हैं, और वो ये समझते हैं कि शायद वो डिज़र्विंग नहीं है और वो शायद इतने कैपेबल नहीं हैं कि वो आपको इतना ज़्यादा प्यार दे सकें जो आप डिज़र्व करते हैं। इस वजह से ये कन्फ्यूजन है। But they absolutely love you, जो भी आप हैं आपके लिए बहुत एक्सेप्टेंस है और प्यार है। दे रियली फील कि you are perfect. And then physical touch, so this is a very beautiful card और इसका नंबर है फोर्टी सेवन, जिस पर लिखा है a tender touch can mean so much. So maybe ये इंसान <clears throat> आपका फिज़िकल टच क्रेव कर रहे हैं, आपका हाथ पकड़ना चाहते हैं, आपको हग करना चाहते हैं, मे बी आपके कंधे पर सर रखना चाहते हैं। They really want to feel that intimate soul to soul connection. उनका बहुत दिल करता है आपके साथ बैठने का, हाथ में हाथ डाल कर, you know. So they really want to touch you, feel your presence, लेकिन इस वक्त ये हो नहीं पा रहा है, राइट? जो भी सर्कमस्टांसेस हैं मे बी आप लोगों के, बट ये इंसान बहुत दिल करता है उनका <clears throat> आपके साथ बैठने का, आपको टच करने का, आपको हग करने का। सो ये इंसान आपके बारे में सोच रहे हैं। अगर आप लोगों का टाइम पहले गुजरा है एक साथ, ये इंसान उस टाइम पर भी रिफ्लेक्ट कर रहे हैं जब आप साथ थे, अच्छा टाइम आप लोगों ने स्पेंड किया और बहुत लव्ड फील करवाया जब आपने उन्हें, वो इस टाइम पर रिफ्लेक्ट कर रहे हैं। सो इस पर लिखा है embrace through each other you find the missing pieces. So उनको ये फील होता है कि जैसे आप ही उनका मिसिंग पीस हैं, आप कंप्लीट करते हैं उनको, बट फिर वही बात आ गई, कंफ्यूजन चल रही है। लेकिन ये इंसान यही सोच रहे हैं कि आप उन्हें कंप्लीट करते हैं, आपके बिना वो बहुत ज़्यादा इनकम्प्लीट फील करते हैं। And then transformation, your relationship with one another is about to deepen, love conquers and transform all things. So इस बात पर आप बिलीव करें कि अगर आपका प्यार सच्चा है, ट्रू लव है, तो ट्रू लव जो है वो दुनिया फ़तह कर सकता है, लिटरली जैसे इस पे लिखा भी हुआ है, और ट्रांसफॉर्म कर सकता है हर चीज़ को अगर आपका लव ट्रू है। और अगर दोनों लोगों का, दो लोगों का लव म्यूचुअल है, ट्रू है, तो वो कुछ भी कर सकता है, राइट? सर्कमस्टांसेस को बदल सकता है, कुछ भी कर सकता है। लेकिन अगर दोनों में से किसी एक की नीयत ख़राब है कह लें, तो फिर डिफ़िकल्ट हैं चीज़ें। बट अगर आपको ये ट्रस्ट है कि आप दोनों का लव म्यूचुअल है, ट्रू है, तो चीज़ें ट्रांसफॉर्म होंगी और आपका रिलेशनशिप डीप होगा एक दूसरे के साथ आने वाले वक्त में। यह आपके लिए मैसेज आ रहा है। सो लेट्स सी, दो और कार्ड्स आपके लिए। सो इस पर लिखा है येस। सो मे बी आपके जहन में कोई क्वेश्चन था जिसका आंसर येस है। एंड देन हमारे पास है गेट मोर इन्फॉर्मेशन। सो हमारे पास सेवन ऑफ सोर्ड्स आया, जिसका मतलब ये है कि आपके पास लेस इन्फॉर्मेशन है। आप भी अपने जहन में बहुत कुछ सोच रहे हैं, डाउट्स आ रहे हैं। सो, आपके पास अभी इन्फॉर्मेशन पूरी नहीं है। आपके पास पूरी इन्फॉर्मेशन होगी फिर आपने कोई फ़ैसला लेना है। एंड विद दिस येस, इसका मतलब ये है कि चीज़ें पॉजिटिव डायरेक्शन में जा सकती हैं, चांसेस हैं कि आप लोगों का कनेक्शन पॉजिटिव डायरेक्शन में जाए। येस पॉसिबिलिटी है इस कनेक्शन में आपके लिए, येस पॉजिटिविटी आ सकती है, बिल्कुल चीज़ें बेहतर हो सकती हैं, इस येस का ये मतलब है। सो, कुछ ना कुछ है ऐसा जिसके बारे में आपके पास ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है। सो, आपसे कहा जा रहा है कि इन्फॉर्मेशन गैदर करें। आपके पास जब कंप्लीट इन्फॉर्मेशन होगी फिर आपने कोई भी डिसीजन लेना है। सो, अब हम आपके येस एंड नो क्वेश्चन पर आने लगे हैं।
आप फोकस रखिएगा अपने येस एंड नो क्वेश्चन पर, हम आपका आंसर देखेंगे। साथ आपके लिए लेटर्स और नंबर्स होंगे। आपका नेम इनिशियल, आपके पार्टनर का, किसी का पूरा नाम भी आ सकता है। Life path number, house number, car number. Okay, so शुरू करते हैं आपके येस एंड नो से। हमारे पास है 1111, W F I, number 9, X. So अगर हम इसको यहाँ रख दें तो फिक्स। सो मे बी आपके पर्सन चीज़ों को फिक्स करना चाहते हैं जो आपके दरमियान ख़राब हुई। So your answer is yes, आपका आंसर येस आया है। सो फिर है हमारे पास X N G P six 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 A, फिर है एच ओ ज़ीरो भी कह सकते हैं आप इसको, M K M N L R N N W M L G D O, number 4 9 9 9 U 1 1 1 B I C K T S K C E K, sketch. I don't know, मैंने एस के देखा तो मेरे जहन में स्केच आया। मे बी आप में से कोई स्केचिंग करता है या शौक़ है आपको स्केचिंग का। G Z 11 11 5 5 5 S and Y. So ये आपके लेटर्स और नंबर्स हैं, देख लीजिए कैसे आपसे मैच करते हैं। और ये आपकी रीडिंग थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा, पसंद आया, मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, share कीजिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सो जाते जाते मेरी हमेशा आपके लिए दुआ होती है कि आप अपनी ज़िंदगी में जो भी मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, न्यू लव, ट्रू लव आपकी ज़िंदगी में ज़रूर मैनिफेस्ट हो और ज़रूर होगा, क्योंकि you are worthy of love and you are lovable. अपने आप को ये ज़रूर बताया करें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। I'll see you in my next video. Till then, love you lots. Bye bye.